आज अम्रिसर दे करीब सारे बें रस्ते ने ओनानों बांध कार दिता गया है आते किसे भी व्यक्ति नू बार निकलन नहीं दिता जा रहा है किसी जगा ते पुल्स करमचारी ओनानों लोकानों प्यारना समझांदे होई नजर आ रहे ने दूसरे पासे कही आनों डंडा तंत पर वी दिखाया जा रहा है लेकिन आज दे देन दी गाल किती जावे ते आज दे देन नवरात्रियां दी शुरुआद होई है और जिस जगह ते सी खड़े आए नों दूर गयाना मंदर केंदे और अमर सार्दा बहुत प्रसिद मंदिर है और इस जगह दे आज दे दिन ल सही अरदास कार देने हलांकि ए नवरात्रे जड़े ने नो दिन लगाता चाल देने और पूझ जड़ी पूझाया और लगातार कीती जान दिया लेकिन करोना वाइरस ने कितना किते आस्था हुते चोट जड़ी आ ओमारी है और लोग जड़े ने कोई भी व्यक्ति जड़ बहुत जड़े पुकता परबांद जड़े ने कीते गए ने और जड़े में दरवाजे ने ओना उते डॉक्टरां दी टीम भी बठाई गया है और थर्मल स्कैनिंग करन तो बाद ही उना नो अगे वालनो जानता जानता सी गा लेकिन देर रात देश दे परधान मंतरी नरे कोई भी व्यक्ति जड़ाया ओ दुर्ग्याना मंदिर दे अंदर मजूद नहीं है गा लेकिन एजड़े नवरातरे ने एक अपनी वक्री महत्तवताया की है महत्तवता पंड़जी को पुछलाने आप पंड़जी क्या नाम है पहले आपका और क्या कहना चाहते हैं आज के दिन यहां पर नवरातरों के दिन पर बहुत भीड़ोती है आज नहीं है क्या कारण है इसके पीछे देखे जी जो पूरे विश्व में पूरे देश में पूरे शहर में जो एक आपात स्थिती आई हुई है लोगडाउन हुआ है हमारे मानिय श्री प्रधान मंत्री जी के द्वारा जो सभी के लिए एक आग्रह किया गया एक निवेदन किया गया है उन्होंने यहां तक का है कि मैं करवध प्रार्थना करता हूं उसको ध्यान में रखते हुए हम सभी उनका भी सनमान करते हैं और उनके सनमान के अलावा सबसे बड़ी बात ही है कि जान है तो जाह सह से लोग आते हैं उनकी सबकी मनतें पूर्ण होती है इस नवरात्रियों में आज जो है पहला नवरात्रा है आज से हिंदू संस्कृती का वर्ष प्रारंब होता है पहला दिन है वर्ष का तो जिस प्रकार से आप एक जन्वरी को मानते हैं उसी प्रकार से हमारे हिंदू धर्म हिंदू संस्कृति में हम इसको जो है चेत्र नवरात्रे को मानते हैं आज के दिन इतिहास के दृष्टी से भी अगर हम देखे तो बड़ा महत्वकून दिन है आज के ही दिन विक्रमा जीत राजा विक्रमा जीत से संबत प्रारंब होता है तो उन्होंने जो इस्थाप संस्कृति का आज पहला दिवस यह है यह हमारा वर्ष प्रारंब होता है जिससे और यह माता जी का जो मंदिर आप देख रहे हैं सीतला माता जी का यहां अपार जन समुह उबढ़ता था और इसमें आकर के सब लस्ती चढ़ाती थी बिवाहित लड़की भी और आबिवाहि कर रहे हैं अक्षर से पालन करने का प्रयास करते हैं और मैं आपके माध्यम से सभी शहर को सभी नगरवासी को सभी देशवासियों से हाद जोड़ करके प्रार्थना करता हूं कि हम सभी इसमें सम्मिलित हों और इसका सभी को लाव पोँचे सभी स्वस्त हों सभी निरोगी हों सभी आरोग यहों इसी कामना के साथ हूं वैसे अगर करोना वाइरस नहीं होता तो अनुमानन कितने के लोग यहां पर और शरधालू कितने का आ जाते थे यहां पर क्योंकि जे नवरात्रे जो हैं जैसे आपने बताया कि हिंदू समाज के लिए यह नया साल की शुरुबात है कितने के लोग यहां पर होते थे कठा है और कितनी के यहां पर भीड कठी होती थी लेकर आज इस प्रकार की परिस्तिती है कि कोई भी दर्शन करने के लिए भी आदमी नहीं आ सकते जो चाहते हैं हमने भी आज जो यह समझ यह किस वर्ष का जो सम्मत सुनाया है लोगों को वर्टसेप के माध्यम से मॉवाइल के माध्यम से फेस्बुक के माध्यम से क्योंकि लोगों को तो आदत बनी हुई है वो सुनना चाहते हैं कुछ ही ये सिटी केवल के माध्यम से आपके दूर दर्शन के माध्यम से मीडियां के माध्यम से तरह तरह से लोगों के लिए संदेश पहुंचाया है और उसी में लोगबाग अपने संतुष्ट हो करके जो भी परमात्मा खीचा है आज घरों में खेतरी भी नहीं बीजी गई और उनके पास में जोत जगाने का भी साधन किसी के पास नहीं मिलते तो ये सारी महत्व्पूर्ण चीजे हैं जो इन उत्सबों से जुड़ी हुइए माता जी के स्वरूप से जुड़ी हुई आज नहोने के नाते से हमने भी सब को यही संदेश दिया और आपके माध्यम से भी यही कहते हैं कि आप अपने बड़ा आयुजन करने से मिलता है इसलिए शांती से घर में बैठना ही इस समय और मानवता की पुकार है उसको सनमान करते हुए उसको मान देते हुए हमें घर में ही रहें और घर में रहकर के परमात्मा का नाम सिम्रें करें अभी पूरें तोर से यह बंद कर दियागा है मंदर अभी जी 100% हर प्रकार से केवल जो मंदर के अंदर के जो हम सेवादार हैं करमचारी हैं वो भी जो लिमिट में आ सकते हैं वही आये हुए हैं हम हमारा जो मंदर है यह बहुत पुजारियों और सेवा करने के बादे चुप करके अपने घर में आजाना है पॉल्ष जान आरे थ Party हम ने सारी व्यवस्ता हमको करना करके दी है सेनेटाइजर भी है, हेंड वाउश भी है हमारे पास में, उन सब प्रकार से हम जितना भी हो सकता है, हम से हमको जितनी समझ है, जितनी हमारे अंदर योग गिता है, हम सब प्रकार से अपने आपको भी और आने वाले महमानों को इस सब को सुरक्षत रखने का प्रयास करते हैं ऐसान दुर्गयाना कमेटी दे जारी जी और नादा कहना एही है कि करोना वाइरस तो बचे नोवास्ते हमेशा इसान अपने कार सुरक्षा दे नाल रहना चाहे दा और अपने परवार नू जड़ी है और तो जात पाल लई अकठे होके चलन दी लोड़ है इसे करके दुर्ग गैना मंदिर बांदकार देता जाएंगा और पजारियां दी घड़ी गिंटी है और पजारी सिर्फ वी दी जगा चार। देते गहें ने तां जो की के वी तरह है धी ना मुरद ब्हमारिया बो ना लग सकए हलNew हर रुजाना ही पजारियां दी Наल स्कैनिंग भी किती जा रही है थे नाले ओना दे हैंड जड़े सेनेडाइजर दे नाले उना दे हाथ भी साफ करवाए जा रहे हैं ता जो की एवी अपने परवार दे नाले हास दे वास दे रहां लेकिन अमर सर दे वीचे दुग्यानक मंदिर दी एक वखरी पहचान है और व परवार दी कामना लई अर्दास कार दे सीगे लेकिन देर रात प्रधान मंत्री नरेंदर मोधी वलों अपील तो बाद दुग्यानक मेटी ने ए इनिशेटिव लिताया कि दुग्याना मंद नू प्रोपर बंद कार दिता जावेगा केमरामेन साहिपरी देनाल गुरपरी सेंग पांचाब तुड़े अम्रिसर